नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे glonoine मेडिसिन के बारे में। glonoine मेडिसिन दोस्तों तैयार की जाती है नाइट्रोग्लिसरीन से, यानी नाइट्रोग्लिसरीन इसका कॉमन नेम है। glonoine headpain के लिए यानी हेडेक के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, one of the best leading medicine. लेकिन किन लक्षणों के आधार पर हम glonoine दवा का इस्तेमाल करेंगे, इसकी क्या डोज रहेगी, क्या पोटेंसी रहेगी दवा की और कब तक इसको इस्तेमाल करेंगे, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। ये वीडियो दोस्तों एक एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है ताकि मैं आपको समझा पाऊँ या आपकी जो समझ है वो होम्योपैथी और होम्योपैथी दवाओं के प्रति बढ़ पाए। इसका दोस्तों बेलाडोना के साथ कंपैरिजन है, यानी बेलाडोना और glonoine का हेडेक लगभग एक जैसा होता है, लेकिन कौन-कौन से ऐसे बेसिक डिफरेंसेस हैं जिसके बेस पे आप पता लगा पाओगे कि यहाँ पे आपको glonoine दवा देनी है और इस तरह के सिर दर्द में आपको बेलाडोना दवा देनी है, क्योंकि दोनों के सिर दर्द के एक सिम्टम्स एक दूसरे से काफ़ी मिलते जुलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सुनील Garhwal Homeopathy फिजिशियन। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों glonoine दवा के हेडेक को समझने के लिए आपको समझ, सबसे पहले समझना पड़ेगा एक बेसिक चीज़, उसको हम बोलते हैं congestion. Congestion एक मेडिकल टर्म है, लेकिन हिंदी में हम इसको आसान भाषा में समझते हैं। जब भी किसी पाइप के अंदर कोई प्रेशर यानी पाइप के अंदर पानी फ्लो कर रहा है और उसको आपने आगे से दबा दिया तो क्या होगा, पीछे से पानी का प्रेशर बढ़ जाएगा और जो पाइप के ऊपर जो पानी का जो प्रेशर है उसकी टेंशन भी बढ़ जाएगी, यानी बाहर प्रेशर लगना शुरू हो जाएगा अगर आगे से पानी बाहर नहीं निकल रहा है या उसको आगे से हमने पाइप को रोक दिया या दबा दिया। तो ऐसा ही होता है हमारे दिमाग की नसों के साथ। जब हमारे दिमाग की नसों का आगे का हिस्सा कंस्ट्रिक्ट हो जाता है, सिकुड़ जाता है, तो पीछे से जो खून आ रहा है, ब्लड फ्लो कर रहा है, वो नाड़ियों के ऊपर एक प्रेशर देना शुरू कर देता है बाहर की तरफ, ऐसे लग रहा है जैसे फटेगा, इस तरह का प्रेशर होता है। तो यही प्रेशर होता है, इसको बोलते हैं congestion. यानी जब बेलाडोना के अंदर सिर दर्द होता है तो इस तरह की फीलिंग आती है कि उसको ऐसे लगता है जैसे नाड़ियाँ फट जाएंगी, आगे ब्लड फ्लो नहीं कर रहा है, नाड़ियाँ फट जाएंगी, खून बाहर आ जाएगा, इस तरह की फीलिंग होती है, उसको हम बोलते हैं congestion. और एक टस टस करके एक दर्द होता है, इसमें टस टस करके पेन होएगा, प्रेशर ऐसे लगेगा जैसे ब्लड बहुत तेजी से फ्लो कर रहा है और ब्लड ऐसे लग रहा है बाहर निकल जाएगा नाड़ियों को फाड़ के। इतना तेज सिर दर्द जब होता है ना तो वो होता है glonoine के अंदर, और ऐसा ही तेज सिर दर्द बेलाडोना के अंदर होता है। दोनों के अंदर सेम ही करेक्टर है, थ्रोमिंग हेडेक और congestion, ऐसे लग रहा है जैसे फट जाएगा। चलिए दोस्तों अब हम समझते हैं कि दोनों दवाओं के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या है, कि किस आधार पर हम बेलाडोना देंगे और कब हमें glonoine देनी है पेशेंट को। तो सबसे पहला सिम्टम क्या है कि बेलाडोना के पेशेंट को जब गर्दन अगर आप पीछे की तरफ करोगे तो उसको आराम मिलेगा, उसको रिलैक्स फील होगा। लेकिन glonoine दवा हमें तब देनी है जब उसको गर्दन पीछे की तरफ करने से सिम्टम बढ़ जाते हो, उसका सिर दर्द बढ़ जाता हो। बेलाडोना के पेशेंट के अंदर प्रेशर से, यानी थोड़ा सा भी अगर आपने दबाया या टाइटली अपने सिर को बांध लिया, जैसा कि लोग सिर दर्द के अंदर करते हैं कि सिर को अच्छे से बांध लेते हैं, तो उसको आराम मिलता है, बेलाडोना में ऐसा ही होता है। लेकिन अगर glonoine की glonoine का पेशेंट है तो उसको बांधना तो दूर की बात है, अगर उसने टच भी किया, थोड़ा सा भी प्रेशर भी लगाया, या उसने कोई भी ऐसी चीज़ जो उसके सिर पे रखी, जैसे कैप हो गया, टोपी सिर पे रखी या कोई कपड़ा सिर पे रख भी लिया, तो उससे भी उसके सिम्टम्स बढ़ जाएंगे, उसका पेन बढ़ जाएगा। उसको ये बाल भी नहीं चाहिए, उसको इतना सा भी वजन सहन नहीं होता कि उसके सिर पे जो बाल है ना वो भी वो कटवा लेगा दर्द के अंदर। इतना ज़्यादा दर्द होगा कि उसको ये बाल भी नहीं चाहिए, इतना रिलैक्स चाहिए, ऊपर से बिल्कुल हल्का चाहिए, कोई कपड़ा कोई चीज़ बिल्कुल भी वजन नहीं चाहिए उसको, क्योंकि थोड़ा सा भी अगर वजन हो तो glonoine के पेशेंट का दर्द बढ़ जाता है। लेकिन बेलाडोना में प्रेशर से, टाइट बैंडेज से आराम मिलता है। नेक्स्ट है दोस्तों लेटने से। लेटने से दोनों के अंदर सिर दर्द में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर बेलाडोना का पेशेंट है तो अगर वो एक जगह लेटा रह रहा है, एक जगह उसने गर्दन भी नहीं हिलाई, बिल्कुल एक जगह आराम से लेटा है, तो भी उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन glonoine अगर है तो उसको एक जगह लेटने से बिल्कुल अगर गर्दन उसने हिलाई नहीं, गर्दन को बिल्कुल मूव नहीं किया, हेड को बिल्कुल शेक नहीं किया, सिर में कोई झटका नहीं लगा, तो उसको आराम मिल जाता है। इसीलिए glonoine का पेशेंट इतना सेंसिटिव होता है कि वो दर्द के दौरान ट्रैवलिंग नहीं करेगा, बाइक पे ट्रैवल नहीं करेगा, कार पे ट्रैवल नहीं करेगा, क्योंकि उसको ट्रैवलिंग करते टाइम थोड़ा सा भी झटका लगता है ना, थोड़ा सा भी प्रेशर लगता है, तो उससे सहन नहीं होता और उसका दर्द बढ़ जाता है। उसको गर्दन को हिलाना नहीं है, एक जगह रखना है और एक जगह ही रखना चाहेगा, वो मूव नहीं करना चाहेगा। तो ऐसी कंडीशन में जो दर्द होता है उसको हम glonoine दवा देंगे और glonoine से बहुत ही मैजिकल इंप्रूवमेंट आएगा। एक जो मार्क्ड सिम्टम है कि glonoine के पेशेंट को जो दर्द है वो सनलाइट में बढ़ जाता है, यानी धूप के अंदर जाने से उसका दर्द बढ़ जाएगा। लेकेसिस में भी ऐसा ही होता है कि धूप के अंदर जाने से उसका दर्द बढ़ जाता है, लेकिन glonoine और लेकेसिस के दर्द के करेक्टर में बहुत ज़्यादा फर्क है। इसमें ब्रस्टिंग पेन होता है लेकिन उसमें ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ये एक डिफरेंस है, सनलाइट से एग्रावेशन होता है glonoine के अंदर, लेकिन बेलाडोना में धूप से कोई मतलब नहीं है। आप धूप में जाओ नहीं जाओ, बेलाडोना के दर्द में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। गर्म कमरे में जाने से, धूप में जाने से, आग के पास जाने से दर्द बढ़ जाता है glonoine के पेशेंट का, यानी जहाँ भी गर्मी है वहाँ उसका दर्द बढ़ेगा। बेलाडोना में ऐसा कुछ नहीं होता है। तो बेसिक सा डिफरेंस क्या है कि बेलाडोना के पेशेंट को बांधने से, टाइट बैंडेज से आराम मिलता है, glonoine के पेशेंट को सिर पे कुछ नहीं चाहिए, बिल्कुल भी वजन नहीं चाहिए, बिल्कुल कोई चीज़ टच भी नहीं होनी चाहिए। ये एक बेसिक डिफरेंस है। दूसरा, धूप में जाने से glonoine का सिम्टम बढ़ जाते हैं, बेलाडोना के नहीं बढ़ते हैं। इन दो सिम्टम से आप पकड़ सकते हो। तीसरा ये है कि उसको गर्दन भी नहीं हिलानी, उसको झटका भी नहीं लगना चाहिए, उसको कुछ नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा भी अगर कुछ हुआ तो उसका दर्द बढ़ेगा glonoine का, बेलाडोना में ऐसा कुछ नहीं होगा। ये दोनों में एक बेसिक डिफरेंस है जिसे आप आराम से पता लगा सकते हो कि दोनों में से कौन सी दवा पेशेंट को देनी है। और जैसे ही आपने पेशेंट को दवा दी, एकदम से मैजिकल इंप्रूवमेंट आपको लगेगा और दर्द एकदम से रुक जाएगा। ये होम्योपैथी की ब्यूटी है जिसे होम्योपैथी दवा काम करती है। सिम्टम एग्जैक्ट होने चाहिए। ऐसे सिर दर्द तो बहुत सारी दवाओं के अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन अगर आपने सिम्टम को अच्छे से पकड़ लिया तो दवा एकदम एग्जैक्ट काम करेगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों पोटेंसी की और डोज की।
glonoine दवा को आपको एक्यूट केस के अंदर 200 पावर के अंदर लेना है, 200 पावर के अंदर 20-20 मिनट के गैप से अगर आपने चार बार दी मेडिसिन, एक ड्रॉप आधा कप गुनगुने पानी के अंदर, तो आपका पेन इंस्टेंट रुक जाएगा अगर इस तरह का पेन हो रहा है। और अगर आप लंबे समय तक इसको लेना चाहते हैं तो सुबह, दोपहर, शाम एक एक ड्रॉप आधा कप गुनगुने पानी में पंद्रह दिन लीजिए। पंद्रह दिन के बाद आपको सिर दर्द नाम की कोई चीज़ नहीं मिलेगी। आपकी नसों के अंदर ताकत आएगी, जो ब्लड वेसल्स है उनके अंदर जो कंस्ट्रिक्शन है वो खुल जाएगी, ठीक है। ब्लड इजीली फ्लो करेगा तो आपको पेन होगा ही नहीं, जो स्वेलिंग अंदर है वो स्वेलिंग चली जाएगी और बहुत ही ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट आएगा। पेन किलर से क्या होता है कि अगर आपने दर्द के दौरान पेन किलर लिया तो उतनी देर काम करेगा, एक बार दर्द रोक देगा फिर वापस दर्द आ जाएगा। ये कोई स्थायी इलाज नहीं होता है। परमानेंट इलाज होम्योपैथी में किसी भी बीमारी का संभव है, क्योंकि होम्योपैथी उस बीमारी के कारण को ख़त्म करती है और जब कारण खत्म हो जाता है तो बीमारी अपने आप चली जाती है। दर्द के दौरान हर मरीज की मानसिक स्थिति अलग होती है, ये हमें समझना पड़ेगा। glonoine का पेशेंट दर्द के दौरान चिड़चिड़ा हो जाता है, वो शांत होता है, शांत रहना चाहता है, उसको कोई शोर शराबा नहीं चाहिए, उसको किसी से बात नहीं करनी दर्द के दौरान, ठीक है। अगर उसको कोई भी उसकी बात नहीं मानेगा थोड़ा सा भी, जैसे उसने पानी मांगा, पेशेंट दर्द में उसने पानी मांगा, उसका पानी पीने का मन कर रहा है और किसी ने नहीं दिया या थोड़ा डिले कर दिया तो वो गुस्सा करेगा। उसको ओपोजिशन नहीं चाहिए, कोई अपोज ना करे, उसकी बात कोई मना ना करे, इतने ही ज़्यादा उसके अंदर एंगर रहती है, गुस्सा रहता है बीमारी के दौरान। नॉर्मली वो ठीक रहता है। थकान बहुत ज़्यादा हो जाती है, काम करने का मन नहीं करता, किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता, इस तरह का चिड़चिड़ा बिहेवियर उसका दर्द में रहता है। तो ये glonoine के पेशेंट की मानसिक स्थिति है। दोस्तों glonoine बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है सिर दर्द के लिए और पूरी glonoine के अंदर सबसे ज़्यादा फोकस राइटर ने इसी चीज़ पे दिया है कि उसका सिर दर्द बहुत पर्टिकुलर है। बाकी और चीज़ और भी क्राइटेरिया के अंदर ये दवा काम करती है, लेकिन सिर दर्द में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट देती है, इसलिए मैंने सिर्फ इसी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी है। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आप तक लेके आता रहूँगा। मिलते हैं दोस्तों ऐसे किसी और नई वीडियो के साथ। Thank you so much.